Hello everyone, good morning to all of you and welcome to online study point. दोस्तों, आज है 12 अगस्त और आज की इस वीडियो में हम 12 अगस्त से रिलेटेड करंट अफेयर के सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को कवर करने वाले हैं। यदि आप लोगों को इस वीडियो की पीडीएफ चाहिए तो आप हमारा मोबाइल एप्लीकेशन भी Install कर सकते हैं, जिसके लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है। बहुत ही बेहतरीन मोबाइल एप्लीकेशन है, आप लोगों के काफ़ी अच्छे रिस्पॉन्स भी आ रहे हैं। अब कई लोग की ये शिकायत है कि Install कैसे होगा, तो देखिए इसमें रजिस्ट्रेशन के लिए आप लोगों को कुछ नहीं करना है, आप डायरेक्ट अपने गूगल अकाउंट से इसमें रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, जिसमें आप लोगों को daily quiz, free PDF, mock test और प्रतिदिन के करंट अफेयर का फ्री ऑडियो भी मिल सकेगा और ये मात्र पाँच मिनट का होगा, जिससे आप लोगों का रिवीजन भी हो सके। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा पहला क्वेश्चन। हाल ही में विश्व जैव ईंधन दिवस ये कब मनाया गया है, यानी कि वर्ल्ड बायोफ्यूल्स डे? तो ये भी हाल ही में मनाया गया है दस अगस्त को। और ये भारत में किसके द्वारा मनाया जाता है? पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस मंत्रालय के द्वारा। और इसी मौके पर यानी कि 10 अगस्त को इस मंत्रालय ने एक वेबिनार का भी आयोजन किया था, जिसकी थीम थी जैव ईंधन की ओर आत्मनिर्भर भारत। तो इसकी थीम भी आप याद रखेंगे। और यदि आप लोगों को मालूम हो कि प्रेजेंट टाइम में हमारे पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस मंत्री हैं कौन, तो ये हैं धर्मेंद्र प्रधान जी। एक और क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है कि बायोफ्यूल पॉलिसी लागू करने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा है, तो ये है राजस्थान। तो ये भी आप कनेक्ट करके याद रख सकते हैं। अब यदि हम अदर ऑप्शन को डिस्कस करें तो सात अगस्त को क्या मनाया गया है? राष्ट्रीय हथकरघा दिवस यानी कि नेशनल हैंडलूम डे। आठ अगस्त को क्या मनाया गया है? तो देखिए आठ अगस्त को भारत छोड़ो आंदोलन की अठहत्तरवीं वर्षगांठ मनाई गई है, क्योंकि इसकी शुरुआत हुई थी आठ अगस्त 1942 में। और नौ अगस्त को क्या मनाया गया है? अंतर्राष्ट्रीय यानी कि स्वदेशी लोगों का अंतर्राष्ट्रीय दिवस। तो ये भी आप याद रखेंगे। नेक्स्ट है, हाल ही में भारत के किस व्यक्ति को आईसीसी अंपायरों के एलिट पैनल में शामिल किया गया है? तो देखिए कुछ दिन पहले मैंने आप लोगों को बताया था कि जो नितिन मेनन है ये आईसीसी अंपायरों के एलिट पैनल में शामिल हो चुके हैं। और अभी हाल ही में जो केरल के के एन अनंथा पद्मनाभन है, इन्हें भी आईसीसी अंपायरों के एलिट पैनल में शामिल कर लिया गया है। तो सबसे पहले हम जानेंगे आईसीसी के बारे में, यानी कि इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल। इसकी स्थापना हुई थी 1909 में, हेडक्वार्टर स्थित है दुबई यूएई में। प्रेजेंट टाइम में इसके सीईओ कौन है? तो ये है मनु सहानी। और चेयरमैन कौन है? तो देखिए कुछ समय पहले ही जो इसके चेयरमैन थे शशांक मनोहर, इन्होंने इस्तीफा दे दिया था। उसके बाद से जो इमरान ख्वाजा हैं इन्हें आईसीसी के चेयरमैन का अंतरिम प्रभार दिया गया है। तो ये आप याद रख सकते हैं। और देखिए जो आईसीसी वर्ल्ड कप होगा पुरुषों का 2023 में, इसे होस्ट करेगा अपना देश भारत, जबकि जो महिलाओं का वर्ल्ड कप होगा 2021 में, इसे होस्ट करेगा न्यूजीलैंड। दो दिन पहले मैंने आप लोगों को बताया था आईसीसी टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप जो 2020 में होने वाला था, ये अब कोविड के कारण पोस्टपोन्ड होकर ये होगा 2022 में, जिसे कि होस्ट करेगा ऑस्ट्रेलिया, जबकि आईसीसी टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2021 वाला इसे होस्ट करेगा अपना देश भारत। अब यहाँ से दो ऑप्शन और बच रहे हैं। तो देखिए, कुछ समय पहले ही जो भारत के रॉबिन सिंह है, ऑलराउंडर, इन्हें भी हाल ही में यूएई के अगले क्रिकेट निदेशक के रूप में नियुक्त किया गया है। और वसीम जाफ़र कौन है? तो देखिए, रणजी ट्रॉफी में सबसे ज़्यादा रन लेने वाले क्रिकेटर हैं वसीम जाफ़र, जिन्हें अभी हाल ही में उत्तराखंड क्रिकेट टीम के हेड कोच के रूप में भी नियुक्त किया गया है। तो ये भी आप याद रखेंगे। और जैसे कि आप सभी जानते हैं कि Online Study Point की करंट अफेयर की जो मास्टर PDF है लास्ट सिक्स मंथ की, जिसमें कि लास्ट सिक्स मंथ के मतलब कि जनवरी 2020 से लेकर के जून 2020 तक के most important 800 plus question cover कराए गए हैं with detailing with extra fact. इसके लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है, आप जाकर के परचेस कर सकते हैं। नेक्स्ट है, हाल ही में बीसीसीआई ने किस कंपनी को अपने स्पॉन्सरशिप से हटा दिया है? तो देखिए, अभी हाल ही में जो बीसीसीआई है इसने वीवो को अपने स्पॉन्सरशिप से हटा दिया है। तो वीवो को हटाने के बाद नए स्पॉन्सर के लिए नए नियम की घोषणा की गई है, जिसमें कॉन्ट्रैक्ट मात्र चार महीने को होगा। अब ये नया स्पॉन्सरशिप किसको मिलेगा, ये 18 अगस्त 2020 को डिसाइड होगा। जब ये डिसाइड हो जाएगा तो इसके नए स्पॉन्सरशिप के बारे में आप लोगों को मैं बता दूंगी। तो यहाँ से इंपॉर्टेंट है बीसीसीआई। इसकी स्थापना हुई थी 1928 में, हेडक्वार्टर स्थित है मुंबई महाराष्ट्र में। बीसीसीआई के उनतालीसवें क्रम के अध्यक्ष कौन है? तो ये हैं सौरव गांगुली। अच्छा, जो सौरव गांगुली है इन्हें बंगाल टाइगर के नाम से भी जाना जाता है और इनकी जो ऑटोबायोग्राफी है इसका नाम क्या है? A century is not enough. ये तो है अध्यक्ष। और बीसीसीआई के सेक्रेटरी कौन है? तो ये हैं जय शाह, जो कि अमित शाह जी के बेटे भी हैं। और यदि आप करंट से रिलेट करेंगे तो कुछ समय पहले ही बीसीसीआई के द्वारा कोविड नाइन्टीन के लिए कोरोना टास्क फोर्स अभियान भी शुरू किया गया था, तो ये भी आप याद रखेंगे। नेक्स्ट है, हाल ही में इटली के क्लब यूवेंटस ने 2019-20 सीजन के लिए most valuable player of the year ये किसे चुना है? तो ये भी हाल ही में चुने गए हैं क्रिस्टियानो रोनाल्डो, जो कि पुर्तगाली स्ट्राइकर हैं। इन्हें भी हाल ही में इटली के क्लब यूवेंटस ने 2019-20 सीजन के लिए मोस्ट वैल्यूएबल प्लेयर चुना है और इस सीजन में इन्होंने अपनी टीम के लिए सैंतीस गोल किए हैं। अच्छा, ये किस कंट्री से बिलोंग करते हैं? तो अभी मैंने बताया है ये बिलोंग करते हैं पुर्तगाल से। तो सबसे पहले आप मैप में देख सकते हैं, ये है पुर्तगाल की लोकेशन और ये किस महाद्वीप में स्थित है? यूरोप महाद्वीप में। पुर्तगाल की कैपिटल क्या है? तो ये है लिस्बन, करेंसी है यूरो। और पुर्तगाल के दोबारा से प्राइम मिनिस्टर कुछ समय पहले ही बनाए गए हैं एंटोनियो कोस्टा। ध्यान दीजिएगा, एंटोनियो कोस्टा ये हैं पुर्तगाल के प्राइम मिनिस्टर, जबकि जो एंटोनियो गुटेरस हैं ये है यूनाइटेड नेशन के महासचिव, तो इसमें आप कंफ्यूज नहीं होइएगा।
अब देखिए, आप इसे थोड़ा जूम करके देख सकते हैं। ये है पुर्तगाल, इसके जस्ट बगल में ये है स्पेन। स्पेन ये भी आता है यूरोप महाद्वीप में, और मैंने आप लोगों को ये भी बताया है कि यूरोप का जो स्पेन है और यहाँ जो आप देख रहे हैं अफ्रीका महाद्वीप, इसमें जो मोरक्को है, तो स्पेन और मोरक्को इन दोनों के ही बीच में एक स्ट्रेट है जिसका नाम है जिब्राल्टर स्ट्रेट, जो कि यूरोप और अफ्रीका महाद्वीप को अलग करती है। तो ये आप याद रख सकते हैं। अब देखिए, यहाँ पर मोस्ट वैल्यूएबल प्लेयर की बात की ही जा रही है, तो कुछ दिन पहले मैंने आप लोगों को बताया था कि अभी हाल ही में वर्ल्ड फुटबॉल एसोसिएशन इसके द्वारा इस साल का मोस्ट वैल्यूएबल प्लेयर ये चुना गया है जॉर्डन हेंडरसन को, जबकि पिछले साल ये चुने गए थे रहीम स्टर्लिंग, और ये दोनों ही बिलोंग करते हैं इंग्लैंड से। यदि हम बात करें मुथैया मुरलीधरन की, जो कि बिलोंग करते हैं श्रीलंका से, इनके बारे में मैंने आप लोगों को क्या बताया है, तो देखिए अभी हाल ही में विजडन के द्वारा इन्हें मोस्ट वैल्यूएबल प्लेयर चुना गया है, जबकि भारत में ये चुने गए हैं रविंद्र जडेजा। तो ये भी आप याद रखेंगे। नेक्स्ट है, हाल ही में न्यूयॉर्क के किस स्थान पर पहली बार भारतीय तिरंगा फहराया जाएगा? तो ये फहराया जाएगा न्यूयॉर्क के टाइम्स स्क्वायर में, और ये इतिहास में ऐसा पहली बार होगा, इसलिए इंपॉर्टेंट है। और ये कब फहराया जाएगा? 15 अगस्त 2020 में, यानी कि स्वतंत्रता दिवस के दिन। अब देखिए, यदि हम बात करें न्यूयॉर्क की, तो सबसे पहले आप मैप में देख सकते हैं इसकी लोकेशन, ये स्थित है नॉर्थ अमेरिका में न्यूयॉर्क। तो देखिए, इससे आप क्या याद रख सकते हैं, अभी हाल ही में जो न्यू वर्ल्ड वेल्थ की रिपोर्ट जारी की गई थी, इसके अनुसार विश्व का सबसे धनी शहर ये न्यूयॉर्क ही है, जबकि भारत में टॉप पर कौन है? मुंबई। अब देखिए, ऑप्शन में लिखे हम अदर प्लेसेस को डिस्कस करें जो कि कहीं ना कहीं भारत के कारण चर्चे में रहे थे। तो यदि आप लोगों को याद हो तो पिछले ही वर्ष जब भारत के प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी अमेरिका गए थे, तब उनके स्वागत के लिए ह्यूस्टन के एनआरजी स्टेडियम में हाउडी मोदी कार्यक्रम का आयोजन किया गया था, ह्यूस्टन के एनआरजी स्टेडियम में। वैसे ही जब वहां के प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप भारत आए तो उनके स्वागत के लिए अहमदाबाद के मोटेरा स्टेडियम में नमस्ते ट्रंप कार्यक्रम का आयोजन किया गया था। तो ये आप कनेक्ट करके याद रख सकते हैं। यदि हम बात करें संयुक्त राष्ट्र की, तो इसका भी हेडक्वार्टर स्थित है न्यूयॉर्क में, जहां पर कुछ समय पहले ही प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी के द्वारा महात्मा गांधी सोलर प्लांट का उद्घाटन किया गया था। तेल अवीव स्ट्रीट ये कहाँ स्थित है? ये स्थित है इसराइल में, जिसका नाम बदल करके कुछ समय पहले ही किया गया है टैगोर स्ट्रीट। नेक्स्ट है, हाल ही में ट्रैफिक सिग्नल और साइनेज पर महिला प्रतीक रखने वाला भारत का पहला शहर कौन सा बन गया है? देखिए यहाँ पर भी पहला वर्ड आ रहा है, तो ये भी हाल ही में बन गया है मुंबई। तो देखिए जो बीएमसी है इसने वुमन आइकन को ट्रायंगल यानी कि त्रिकोण फ्रॉक से शो किया है।
और यही जो है, यानी कि मुंबई, ये ट्रैफिक सिग्नल और साइनेज पर महिला प्रतीक रखने वाला भारत का पहला शहर बन गया है। यदि हम बात करें मुंबई की, जो कि महाराष्ट्र की कैपिटल है, और मैंने आप लोगों को बताया भी था, ये टैप वाटर रैंकिंग में पहले स्थान पर है और इसी मुंबई में स्थित है भारत का पहला तैरता हुआ बास्केटबॉल कोर्ट। और ये कहाँ स्थित है? ये स्थित है अरब सागर में। मुंबई में ही स्थित है national stock exchange, Bombay stock exchange और सेबी यानी कि security and exchange board of India, इन सभी का हेडक्वार्टर स्थित है मुंबई में ही। और अभी हाल ही में जो सेबी के अध्यक्ष हैं अजय त्यागी जी, इनका कार्यकाल 18 महीने के लिए बढ़ा दिया गया है, तो ये आप याद रखेंगे। अब देखिए यहाँ पर भारत के पहले शहर की बात की जा रही है, तो भारत का सबसे स्वच्छ शहर ये कौन सा है? इंदौर, और ये स्थित है मध्य प्रदेश में। यदि हम बात करें चंडीगढ़ की, जो कि पंजाब और हरियाणा की कैपिटल है, तो कैरोसिन मुक्त भारत का पहला शहर ये चंडीगढ़ ही है, जबकि कैरोसिन मुक्त भारत का पहला जिला ये है गुजरात का गांधीनगर। यदि हम बात करें अंबिकापुर की, तो ये कहाँ स्थित है? छत्तीसगढ़ में। और देखिए इसी अंबिकापुर में भारत का पहला गार्बेज कैफे स्थापित किया गया है, जबकि भारत का पहला गार्बेज क्लिनिक ये स्थापित किया गया है मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल में। अब देखिए आने वाले तीन क्वेश्चन में हम लगभग बारह देशों के प्राइम मिनिस्टर और प्रेसिडेंट को कवर करेंगे। तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में बेलारूस के नए प्रेसिडेंट कौन बने हैं? तो बेलारूस के नए प्रेसिडेंट ये अभी हाल ही में बन गए हैं अलेक्जेंडर लुकाशेंको, और ये बेलारूस के छठवीं बार राष्ट्रपति बनाए गए हैं। तो सबसे पहले हम मैप में देख लेते हैं बेलारूस की लोकेशन, ये स्थित है यूरोप महाद्वीप में। अच्छा, बेलारूस की कैपिटल क्या है? तो ये है मिन्स्क। मैं थोड़ा और जूम करके दिखा देती हूँ। ये है बेलारूस और यही है इसकी कैपिटल मिन्स्क। और करेंसी क्या है? बेलारूसी रूबल। ये आता है यूरोप महाद्वीप में, और मैंने आप लोगों को बताया भी है कि यूरोप महाद्वीप की सबसे लंबी रिवर ये है वोल्गा रिवर। बेलारूस के आसपास यदि आप देखेंगे तो ये है बाल्टिक सागर और ये है काला सागर यानी कि ब्लैक सी। अब यहाँ पर हम प्रेसिडेंट की बात कर ही रहे हैं, तो हाल ही में जो चंद्रिका प्रसाद संतोखी है ये बनाए गए हैं सूरीनाम के नए राष्ट्रपति, और ये भारतीय मूल के हैं। अच्छा, गुडनी जोहानसन कौन है? तो ये भी हाल ही में आइसलैंड के नए राष्ट्रपति बनाए गए हैं, जबकि एंड्रेज डूडा तो ये भी हाल ही में पोलैंड के दोबारा से राष्ट्रपति बन गए हैं। नेक्स्ट है, हाल ही में श्रीलंका के प्रधानमंत्री कौन बने हैं? तो देखिए श्रीलंका के चौथी बार प्राइम मिनिस्टर ये बन गए हैं महिंद्रा राजपक्षे। सबसे पहले आप मैप में देख सकते हैं, ये है श्रीलंका की लोकेशन। देखिए श्रीलंका की कॉमर्शियल कैपिटल है कोलंबो, एग्जीक्यूटिव कैपिटल है जयवर्धनेपुरम कोट्टे, और इसी कोलंबो में दक्षिण एशिया का सबसे ऊंचा टावर स्थापित किया गया है जिसका नाम है लोटस टावर। यहाँ की करेंसी क्या है? तो ये है श्रीलंकाई रुपया।
और यदि हम बात करें कि श्रीलंका के प्रेसिडेंट कौन है तो ये हैं गोटबाया राजपक्षे, जो कि महिंद्रा राजपक्षे के भाई ही हैं। भारत और श्रीलंका के बीच एक स्ट्रेट है जिसका नाम है पाक स्ट्रेट। और भारत और श्रीलंका के बीच बेसिकली दो एक्सरसाइज होती हैं। एक है मित्र शक्ति, जो कि भारत और श्रीलंका के बीच एक मिलिट्री एक्सरसाइज है, जो कि कुछ समय पहले ही आयोजित की गई थी पुणे महाराष्ट्र में। दूसरी एक्सरसाइज है सिलिनेक्स, और ये भारत और श्रीलंका के बीच होने वाली नेवल एक्सरसाइज है। आप और क्या याद रख सकते हैं? तो देखिए, अभी हाल ही में दो कंट्रीज़ हैं, श्रीलंका और मालदीव, जिन्हें कि चेचक और खसरा मुक्त डिक्लेयर किया गया है, तो ये भी आप याद रखेंगे। अब यहाँ पर हम प्राइम मिनिस्टर की बात कर ही रहे हैं तो आप अदर ऑप्शन को रिलेट कर सकते हैं। यदि हम बात करें हिचेम मचीची की, तो ये भी हाल ही में ट्यूनीशिया के नए प्राइम मिनिस्टर बनाए गए हैं। हमीद बाकाई को ये कौन है? तो ये भी हाल ही में आइवरी कोस्ट के नए प्राइम मिनिस्टर बने हैं। जबकि माइकल मार्टिन ये कौन है? तो ये आयरलैंड के नए प्राइम मिनिस्टर बनाए गए हैं। तो ये सभी आप याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन भी प्राइम मिनिस्टर से ही रिलेटेड है। हाल ही में पेरू के नए प्रधानमंत्री कौन बने हैं? तो पेरू के नए प्रधानमंत्री ये बन गए हैं वॉल्टर रोजर मार्टोज रुइज, काफ़ी लंबा नाम है। और इन्होंने किनका स्थान लिया है? एल्वारो केट्रियानो बेलिडो का। तो सबसे पहले हम जानेंगे पेरू के बारे में। तो आप मैप में देख सकते हैं पेरू की लोकेशन, ये है साउथ अमेरिका, ये है नॉर्थ अमेरिका, और इन दोनों के ही बीच में एक स्ट्रेट है जिसका नाम है पनामा स्ट्रेट। यदि हम बात करें पेरू की तो इसकी कैपिटल क्या है? लीमा। करेंसी है पेरू सोल। और यही के नए प्राइम मिनिस्टर बन गए हैं Walter Roger Martos Ruiz. Peru के आसपास की यदि हम लोकेशन देखें तो ये आप देख सकते हैं, ये जो बड़ा वाला हिस्सा है ये है ब्राज़ील। आप थोड़ा जूम करके भी देख सकते हैं, ये है ब्राज़ील की लोकेशन। कई बार एग्जाम में पूछा जाता है कि ऐसी कौन सी कंट्रीज़ है जिनकी सीमा ब्राज़ील से नहीं लगती, तो साउथ अमेरिका में केवल दो ही कंट्रीज़ हैं जिनकी सीमा ब्राज़ील से नहीं लगती। एक तो है चिली जो कि यहाँ है, दूसरा है इक्वाडोर। इन दोनों की सीमा ब्राज़ील से नहीं लगती है। अब यहाँ पास यदि आप देखेंगे तो ये तो है इक्वेटर, यहाँ से एक जलधारा आती है जिसका नाम है पेरू, या इसे आप कह सकते हैं हम्बोल्ट जलधारा। और ये कैसी जलधारा कहलाएगी? ठंडी जलधारा, क्योंकि ये जा रही है ध्रुवों से भूमध्य रेखा की तरफ। और इसके इधर वाले पार्ट में मैंने आप लोगों को बताया था, ये ब्राज़ील वाले एरिया में, कि यहाँ से आती हुई जलधारा है जिसका नाम है ब्राज़ील जलधारा, और ये आ रही है भूमध्य रेखा से ध्रुवों की तरफ, मतलब ये कहलाएगी गर्म जलधारा। नीचे से ऊपर जाती हुई यानी कि ध्रुवों से भूमध्य रेखा की तरफ जा रही है फॉकलैंड जलधारा, तो ये कैसी जलधारा कहलाएगी? ठंडी जलधारा। और जब ये गर्म जलधारा और ये ठंडी जलधारा, ये दोनों ही मिलती है, तब यहाँ पर फॉग का निर्माण करती है, जो कि मत्स्य पालन के लिए सबसे बेस्ट माना जाता है। तो ये भी आप याद रखेंगे। और देखिए, यहाँ पास यदि आप देखेंगे तो ये तो है पेरू, यहाँ पास है बोलीविया। और पेरू और बोलीविया इसकी सीमा पर, यानी कि इसकी बॉर्डर पर स्थित है लेक टिटिकाका, यानी कि टिटिकाका झील स्थित है, जो कि विश्व की सबसे अधिक ऊंचाई पर स्थित नौकायन झील है। इसकी ऊंचाई है लगभग three eight one one metre. तो ये भी आप याद रख सकते हैं। नेक्स्ट है, किस राज्य में राष्ट्रीय कृमि मुक्ति अभियान की शुरुआत की गई है? तो इसकी शुरुआत अभी हाल ही में की गई है उत्तर प्रदेश में, और ये उत्तर प्रदेश के 11 जिलों में शुरू की गई है। और इस अभियान के तहत एक साल के बच्चों से लेकर के 19 साल तक के युवाओं को कृमि नियंत्रण दवाएं यानी कि वॉर्म कंट्रोल मेडिसिन खिलाई जाएंगी, जो कि उत्तर प्रदेश की नई स्वास्थ्य योजना का हिस्सा होगा, जो कि योगी आदित्यनाथ के द्वारा शुरू की गई है। यदि हम बात करें उत्तर प्रदेश की, तो आप मैप में देख सकते हैं उत्तर प्रदेश की लोकेशन, इसकी राजधानी क्या है लखनऊ, और इसी लखनऊ से भारत का पहला हेल्थ एटीएम लॉन्च किया गया है। लखनऊ स्थित है गोमती नदी के किनारे और ये हमारे रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह जी का निर्वाचन क्षेत्र है। यहाँ की राज्यपाल कौन है? तो ये हैं आनंदीबेन पटेल। जबकि इलाहाबाद उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश ये हैं जस्टिस गोविंद माथुर। यहाँ से लोकसभा सीटें आती हैं कुल 80, जो कि भारत में सर्वाधिक है। राज्यसभा सीटों की संख्या कुल 31। उत्तर प्रदेश से रिलेटेड एक फैक्ट आप याद रख सकते हैं कि पूल टेस्टिंग करने वाला भारत का पहला राज्य ये उत्तर प्रदेश ही बना है। साथ ही जो मनरेगा है, जिसके बारे में मैंने आप लोगों को अक्सर बताया है, तो मनरेगा के तहत सबसे ज़्यादा लोगों को रोजगार देने वाला भारत का पहला राज्य ये भी उत्तर प्रदेश ही है। अब यहाँ पर अभियान की बात की ही जा रही है तो आप अदर ऑप्शन को रिलेट कर सकते हैं, जैसे कि कुछ समय पहले ही मध्य प्रदेश गवर्नमेंट के द्वारा किल कोरोना अभियान की शुरुआत की गई थी। पश्चिम बंगाल में हरियाली यानी कि ग्रीनरी को बढ़ावा देने के लिए सेव ग्रीन स्टे क्लीन अभियान की शुरुआत की गई थी। जबकि अभी हाल ही में यदि हम बात करें पंजाब गवर्नमेंट की, तो इसके द्वारा कोविड नाइन्टीन के बीच घर घर निगरानी मोबाइल एप्लीकेशन लॉन्च किया गया है, तो ये भी आप याद रखेंगे। कल मैंने आप लोगों से पूछा था हाल ही में किस देश को डब्ल्यू टी ओ को ऑब्जर्वर का दर्जा मिला है? राइट आंसर था तुर्कमेनिस्तान। अब आप लोगों के लिए आज का सवाल है, हाल ही में प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी ने किस देश के नए सुप्रीम कोर्ट भवन का उद्घाटन किया है? तो इसका जो भी आंसर है कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। और देखिए, यदि आप प्रतिदिन के करंट अफेयर की क्विज सॉल्व करना चाहते हैं तो यही रिक्वेस्ट है कि आप इस मोबाइल एप्लीकेशन को Install कर लीजिए, जिसमें आप लोगों को सारी चीज़ें एक ही प्लेटफॉर्म में मिल सकेंगी। और यदि ये वीडियो आप लोगों को पसंद आया है तो अपना फीडबैक तो ज़रूर दीजिएगा, साथ ही इस वीडियो को एक शेयर तो ज़रूर कर दिया करिए। और लाइक तो आपको कितना भी कह लूँ, लाइक आप करेंगे ही नहीं, मुझे पता है, तो एक शेयर आप कर सकते हैं यदि आप चाहें तो। तो आज के लिए इतना ही, thank you so much.